पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। यीशु मसीह में प्यारे भाई और बहनों, आज ईस्टर के बाद पहला रविवार है। हम आज यूहन्ना के सुसमाचार 20वें अध्याय के 26 से लेकर 31 तक के ईश वचन पर मनन चिंतन करेंगे। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि पुनरुत्थान के आठ दिन के बाद शिष्य एक कमरे के अंदर सब इकट्ठे हैं, ग्यारह लोग। दरवाजे बंद हैं और तभी उत्थित यीशु मसीह उनके बीच में आते हैं और उनसे कहते हैं, तुम्हें शांति मिले। इस संदर्भ को समझने के लिए इसके पहले वाले ईश वचन को हमें ध्यान से पढ़ना होगा। वहां पर हम ये देखते हैं कि ईसा मसीह सबसे पहले दस शिष्यों के बीच में प्रकट होते हैं, लेकिन थॉमस उनके बीच में था नहीं। और वे सब इस बातों को थॉमस से बताते हैं कि हमने उत्थित यीशु मसीह को देखा है। और तब थॉमस बोलते हैं, जब तक मैं उनके हाथों में कीले का निशान ना देख लूं, कीलों की जगह पर अपनी उंगली ना रख दूं और उनकी बगल में अपना हाथ ना डाल लूं, तब तक मैं यकीन नहीं करूंगा। और आज थॉमस भी मौजूद हैं। तब उत्थित यीशु मसीह उनके बीच में आते हैं। वो खासकर थॉमस के लिए आए। क्यों? क्योंकि थॉमस भी यीशु मसीह के चुने हुए बारह शिष्यों में एक है। कैथोलिक कलीसिया यीशु मसीह के बारह शिष्यों की नींव पर आधारित है। वो शिष्य जिन्होंने जी उठे यीशु मसीह को अपनी आंखों से देखा, उन्हें छुआ और उसी यीशु मसीह के बारे में दुनिया के चारों कोनों में जाकर प्रचार करते हैं। और हमारा विश्वास उन शिष्यों के विश्वास पर आधारित है। हमने उनसे सुना, उनके साक्ष्य को पढ़ा और यीशु मसीह पर विश्वास किया। यहां पे हम एक बात और देखते हैं कि अभी शिष्यों में भय नहीं है। पहली बार जब पुनरुत्थान के बाद जब यीशु मसीह उनके बीच में आए, तब वे डर गए थे, जैसे कि वो किसी भूत को देख रहे हैं। तो फिर क्या बदलाव आया? इसके ठीक पहले बाईसवें वाक्य में हम पढ़ते हैं कि उत्थित यीशु मसीह शिष्यों को पवित्र आत्मा प्रदान करते हैं। वे उन पर फूंक कर कहते हैं, पवित्र आत्मा को ग्रहण करो। क्या है इसका अर्थ? पवित्र आत्मा हर भय को, डर को दूर करता है। रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र के आठवें अध्याय के पंद्रह से लेकर सत्रह तक के ईश वचन पर हम ये पढ़ते हैं, जो लोग ईश्वर के आत्मा से संचालित हैं वे सब ईश्वर के पुत्र हैं। आप लोगों को दासों का मनोभाव नहीं मिला, जिससे प्रेरित होकर आप डरने लगे। आप लोगों को गोद लिए गए पुत्रों का मनोभाव मिला, जिससे प्रेरित होकर हम पुकार कर कहते हैं, अब्बा हे पिता। आत्मा स्वयं हमें आश्वासन देता है कि हम सचमुच ईश्वर की संतान हैं। यदि हम उसकी संतान हैं तो हम उसकी विरासत के भागी हैं। हम मसीह के साथ ईश्वर की विरासत के भागी हैं। यदि हम उनके साथ दुख भोगते हैं तो हम उनके साथ महिमान्वित होंगे। तो ये था उनके निर्भय रहने का कारण, क्योंकि पवित्र आत्मा ने हर भय को दूर कर दिया है। वो अब गुलाम नहीं है पापों के और शैतान के और मृत्यु के। उन्होंने पवित्र आत्मा को प्राप्त किया है। अब वे ईश्वर की संतान बन चुके हैं। और यीशु मसीह क्या करते हैं? वो उन्हें शांति प्रदान करते हैं। सिर्फ पुनरुत्थान के बाद ही यीशु मसीह अपने शिष्यों को शांति प्रदान करते हैं। क्यों? क्योंकि क्या है इस शांति का अर्थ? क्यों है अशांति इस दुनिया में? जब इंसान पाप के कारण ईश्वर से दूर होता है तब अशांति फैलती है। आदम और हव्वा के पाप के कारण ईश्वर और मनुष्य के बीच में जो शांति थी वो टूट चुकी थी। मेल मिलाप दूर हो चुका था, इसलिए अशांति थी, इसलिए डर था। लेकिन यीशु मसीह ने अपने क्रूस के बलिदान और मृत्यु के द्वारा ईश्वर और मनुष्य के बीच शांति की स्थापना कर दी है। फिर हमारा मेल मिलाप हो चुका है। यह हम कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस के दूसरे पत्र के पांचवें अध्याय के उन्नीसवें वाक्य में पढ़ते हैं। इसलिए प्रभु अपनी शांति शिष्यों को प्रदान करते हैं। जब जब भी उत्थित यीशु उनके बीच में प्रकट होते हैं, वो उन्हें शांति प्रदान करते हैं। ऐसी शांति जिसे कोई नहीं ले सकता। ईश्वर और मनुष्य में मेल मिलाप हो चुका है। और इस बार यीशु मसीह संत थॉमस के लिए आए थे, इसलिए संत थॉमस से कहते हैं, अपनी उंगली यहां रखो, देखो ये मेरे हाथ हैं, अपना हाथ बढ़ाकर मेरी बगल में डालो और अविश्वासी नहीं बल्कि विश्वासी बनो। यूहन्ना के ही सुसमाचार दूसरे अध्याय के अठारहवें वाक्य में यहूदी यीशु मसीह से ऐसे चमत्कार की मांग करते हैं जिससे कि वो यकीन कर सकें, विश्वास कर सकें कि यीशु मसीह वास्तव में ईश्वर के पुत्र हैं। तब यीशु मसीह ने क्या कहा था? तुम इस मंदिर को ढा दो और मैं इसे तीन दिनों के अंदर फिर खड़ा कर दूंगा। तब वे कहते हैं कि छियालीस साल लग गए इस मंदिर के निर्माण में और तुम क्या कह रहे हो तीन दिन में? लेकिन यूहन्ना सुसमाचार में आगे के वाक्य में लिखते हैं कि यीशु मसीह अपने शरीर के विषय में कह रहे थे।
उनका शरीर ही है ईश्वर का मंदिर। और यहूदियों के उस चमत्कार की मांग को यीशु मसीह अभी पूरा कर रहे हैं और St. Thomas को दिखा रहे हैं कि देखो, ईश्वर का मंदिर जो टूट गया था, कब? उनकी मृत्यु पर और पुनरुत्थान के द्वारा तीसरे दिन ये मंदिर फिर खड़ा हो चुका है। और थॉमस अपने विश्वास को जताते हुए कहते हैं, मेरे प्रभु, मेरे ईश्वर। नए नियम में कहीं भी हम विश्वास की इतनी बड़ी प्रस्तावना नहीं देखते। The biggest confession of faith, क्योंकि उस यीशु मसीह को जिन्हें शिष्यों ने मनुष्य के रूप में जाना था, जो साढ़े तीन साल तक उनके गुरु बनकर उन्हें शिक्षा देते थे, जो बहुत चमत्कार करते थे, जो शैतान का बहिष्कार करते थे, लेकिन उन्हें सिर्फ एक मनुष्य की तरह ही शिष्य समझ पाए थे। लेकिन जब अपनी मृत्यु के बाद उत्थित बनकर यीशु मसीह उनके सामने आते हैं, तब St. Thomas समझ जाता है कि ये ना केवल मनुष्य हैं, वे ईश्वर भी हैं, वे ईश्वर भी हैं, वे मनुष्य भी हैं। मनुष्य हैं इसलिए उनके हाथों में वो घाव है, बगल में वो निशान है, क्योंकि वही शरीर जो हमारे खातिर मरा था, वही शरीर जो दफनाया गया था, वही शरीर आज पुनरुत्थान के द्वारा एक नए शरीर में तब्दील होते हुए एक आध्यात्मिक शरीर बनकर, एक महिमापूर्ण शरीर बनकर St. Thomas के और अन्य शिष्यों के सामने खड़ा है। लेकिन वो ईश्वर भी है। दरवाजे सारे बंद थे, एक इंसान उसके अंदर नहीं घुस सकता बिना दरवाजा खोले हुए, लेकिन वो तो दीवार से भी आ सकते हैं। यीशु मसीह ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था अपनी मृत्यु के पहले, लेकिन आज पहली बार वो बंद कमरे के अंदर प्रकट हो रहे हैं। वो ईश्वर भी हैं, मनुष्य भी हैं। और St. Thomas उनके सामने प्रणाम करते हुए हम सब की खातिर बोलता है, मेरे प्रभु, मेरे ईश्वर। क्यूरियोस थेओस, ऐसे शब्द जो सिर्फ याहवे के लिए ही कहे जा सकते थे। पुराने नियम में सिर्फ और सिर्फ ईश्वर को ही प्रभु और ईश्वर कहा जा सकता था। लॉर्ड एंड गॉड, क्यूरियोस थेओस। स्तोत्र ग्रंथ 35वें अध्याय के 23वें वाक्य में हम ये पढ़ते हैं, मेरे ईश्वर, मेरे प्रभु। और आज St. Thomas ये ऐलान करते हैं कि हे यीशु मसीह, आप प्रभु हैं और आप ईश्वर हैं। तब यीशु मसीह क्या कहते हैं उससे?
क्या तुम इसलिए विश्वास करते हो कि तुमने मुझे देखा है? धन्य हैं वे जो बिना देखे ही विश्वास करते हैं। यीशु मसीह हमारे लिए बोल रहे हैं, क्योंकि यीशु मसीह हर एक व्यक्ति के सामने इस प्रकार प्रकट नहीं होंगे। वो अपने शिष्यों के सामने आए और बहुत सारे लोगों को दिखाई दिए, लेकिन हमें बिना देखे ही विश्वास करना है। विश्वास सुनने से उत्पन्न होता है। रोमियो के नाम दसवें अध्याय के सत्रहवें वाक्य में हम पढ़ते हैं, क्या सुनने से? मसीह के वचन को सुनने से। और मसीह का वचन हमें कौन सुनाता है? यीशु मसीह के चुने हुए शिष्य, जिन्होंने यीशु मसीह को सुना, देखा, छुआ, उनके पुनरुत्थान के बाद भी उन्हें देखा, छुआ और सुना। ऐसे शिष्यों की वाणी को, सुसमाचार को सुनकर उन पर विश्वास करते हुए लोग यीशु मसीह के शिष्य बने, ईसाई बने। और आज बीस सदी के बाद भी यही हो रहा है। लेकिन प्रभु कहते हैं, धन्य हैं वे जो बिना देखे ही विश्वास करते हैं। इसलिए हमें भी संत थॉमस की तरह जिद नहीं करनी है कि जब तक मैं यीशु मसीह को देख ना लूं तब तक मैं विश्वास नहीं करूंगा। नहीं, प्रभु कहते हैं यूहन्ना के सुसमाचार में ही सत्रहवें अध्याय के बीसवें वाक्य में यीशु मसीह पिता ईश्वर से हम सबके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। क्या प्रार्थना उन्होंने की? मैं ना केवल उनके लिए विनती करता हूं, बल्कि उनके लिए भी जो उनकी शिक्षा सुनकर मुझ में विश्वास करेंगे। अर्थात यीशु मसीह ने कहा कि हे पिता ईश्वर, मैं ना केवल शिष्यों के लिए विनती करता हूं, बल्कि उनके लिए भी जो मेरे शिष्यों की वाणी को सुनकर मुझ पर और तुम पर विश्वास करेंगे। वो हम सब के बारे में है। प्रभु यीशु ने हम सब के बारे में ये सोचा है। और यीशु मसीह के शिष्यों के ही सक्सेसर्स हैं बिशप्स। तो बिशप्स के द्वारा और बिशप्स के प्रतिनिधि बनकर हर एक पैरिश में सेवा करने वाले पुरोहितों के द्वारा जो भी लोग यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, उन सबको अनंत जीवन प्राप्त होगा। वे सब ईश्वर की संतान बनेंगे। उनके जीवन से हर भय दूर हो जाएगा। उनके जीवन में प्रभु की शांति प्राप्त होगी। और उन सबको स्वयं प्रभु यीशु मसीह ने धन्य कहा है। वो हम सब हैं। हम भारतवासियों को बहुत बड़ा सौभाग्य प्राप्त हुआ उसी संत थॉमस के द्वारा। सबसे पहले हमने इस भारत की पुण्य भूमि में सुसमाचार को सुना। पहली सदी में ही सन बावन में संत थॉमस दक्षिण भारत में आए, सुसमाचार का प्रचार किया, सुसमाचार का दीपक यहां से जलाया और उनके वचन पर विश्वास कर बहुत ही लोगों ने यीशु मसीह को स्वीकारा और इस प्रकार यहां पर ईसाई धर्म की स्थापना हुई। कुछ लोगों को गलतफहमी है कि अंग्रेजों के आने के बाद यहां पर ईसाई आए हैं। बिल्कुल गलत बात है। पहली सदी के सन बावन से लेकर, अर्थात लगभग 2000 साल से इस भारत की पुण्य भूमि पर ईसाई धर्म है। हमें इस बात पर अभिमान है कि हम भारतवासी हैं, लेकिन हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। हम सबको हमारा संविधान ये आजादी देता है कि हम भारत के प्रति अपनी श्रद्धा रखते हुए, सच्चे देशभक्त रहते हुए अपने धर्म में विश्वास कर सकें, यीशु मसीह पर विश्वास कर सकें और उनके मुक्ति के पैगाम का प्रचार हम कर सकें। इसीलिए हम बिना भय के जिएं, प्रभु की शांति को प्राप्त करके जिएं, और वो शांति हमें पवित्र आत्मा प्रदान करता है। ईश्वर आप सबको आशीर्वाद दे।